चलिए दोस्तों, तो आज बारी है मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान के महत्वपूर्ण प्रश्नों के पांचवें सेट की। इस सेट में हम बात करेंगे 50 ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की जो कि मध्यप्रदेश सामान्य ज्ञान से रिलेटेड रहेंगे और वो आपकी सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो कि एमपी से रिलेटेड है सभी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी अगर अदर एग्जाम्स में भी एमपी का पूछा जाता तो उसके लिए भी इम्पोर्टेंट हो जाती है, है ना। तो यहाँ पर पहले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। इसके अलावा चार सेट मैंने ऑलरेडी कंप्लीट करा दिए हैं। इस टाइप से आपको सेट में प्रोवाइड करा रहा हूँ। एम पी जी के का हो गया, उसके बाद साइंस का भी हमारे सात आठ सेट हो गए हैं जिनमें आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो वो आप ज़रूर चेक कर लें। बाकी जो classes M P G K की कंप्लीट हो चुकी है, कोई भी चैप्टर आपको कंफ्यूजन है, प्रॉब्लम है, आप वो क्लास पूरी जो क्लास है वो अटेंड करें, उसको अच्छे से पढ़ें, नोट्स बनाएं। मैथ्स की क्लास देखें, उसके भी नोट्स बनाएं, मैथ्स की प्रैक्टिस करते रहें। एग्ज़ाम्स आपकी धीरे धीरे आ रही है। चलिए तो पहला क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा जिला चंबल संभाग का नहीं है? चंबल संभाग में कौन सा जिला नहीं आता? कौन सा जिला? दतिया जो जिला है ये चंबल संभाग में नहीं आता। तो यहाँ पर कौन सा संभाग, सॉरी दतिया जो जिला है वो कौन सा संभाग के अंतर्गत आता है? तो वो यहाँ पर आपका ग्वालियर संभाग में हो जाएगा। ग्वालियर संभाग में दतिया आता है। बाकी जो मुरैना, भिंड और श्योपुर है ये चंबल संभाग के अंतर्गत आते हैं। अगला है गोंड किला कहाँ स्थित है? गोंड किला जो है वो कहाँ पर स्थित है? ये देवगढ़ में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि मध्यप्रदेश के मालवा क्षेत्र का सबसे बड़ा शहर और वाणिज्यिक केंद्र कौन सा है? मध्यप्रदेश के मालवा क्षेत्र का, तो मालवा क्षेत्र का ये मध्यप्रदेश का ही सबसे बड़ा वाणिज्यिक केंद्र है इंदौर। इंदौर के बारे में और भी बहुत सारे फैक्ट हैं जो कि स्पेशल जो ज़िले वाली हमारी क्लास है जिनमें सिर्फ आपको ज़िला, पर्टिकुलर ज़िला पढ़ाया जाता है, इंदौर वाला देखना, उसमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट फैक्ट दिए हुए हैं, कौन कौन से संस्थान है वहाँ पर, क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, फैक्ट निकल कर आ रहे हैं, वो सारा पढ़ाया है। अगला क्वेश्चन है कि मध्यप्रदेश शासन द्वारा किस वर्ष में आपदा प्रबंधन संस्थान यानी कि D M I disaster management institute की स्थापना की गई थी? तो ये की गई थी उन्नीस सौ सत्तासी में। डी एम आई है ना, याद रखना यहाँ पर डी एम आई, इसका जो मुख्यालय है मतलब कहाँ पर है ये इंस्टीट्यूट, ये आपका भोपाल में है, भोपाल में। अगला क्वेश्चन है कि आधिकारिक शुभंकर प्राप्त करने वाले भारत के प्रथम वन्य जीव रिजर्व का नाम बताइए। आधिकारिक शुभंकर यानी कि एक इनका प्रतीक हो जाता है शुभंकर, वो वो जो राष्ट्रीय उद्यान है कौन सा है? वो कान्हा टाइगर रिजर्व है, कान्हा टाइगर रिजर्व है जिसको आधिकारिक जो शुभंकर है वो मिला है। इसके अलावा कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है, कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है आपका? ये उत्तराखंड में है, जो कि पहला राष्ट्रीय उद्यान है। उसके बाद रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पर है? ये आपका राजस्थान में आता है। सारिका राष्ट्रीय उद्यान, इसके बारे में आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। आप जो भी मैं आपको क्वेश्चन देता हूँ भाई उसका कमेंट ज़रूर किया करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है आपके लिए। आप फैक्ट देखते हैं, गूगल पर सर्च कीजिए तो आपको उससे रिलेटेड और भी फैक्ट मिल जाते हैं। अगला है कि मजदूरों और गरीब परिवारों हेतु बिजली सब्सिडी देने के लिए मध्यप्रदेश शासन द्वारा शुरू की गई योजना का नाम क्या है? तो ये संबल योजना है, जो कि मुख्यमंत्री जो शिवराज सिंह चौहान जी थे कमलनाथ जी से पहले, तब इन्होंने शुरू की थी और बीच में कमलनाथ जी की सरकार में शायद बंद हो गई थी और अभी मतलब ऐसा जब अभी वापस से सरकार बनी शिवराज सिंह जी की तो उन्होंने बताया कि भैया हमने वापस चालू कर दी संबल योजना। तो ऐसे ऐसे करके। अगला है कि 2017 में मध्यप्रदेश के किस हिस्से में दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म खोजा गया था? तो ये है चित्रकूट में खोजा गया था, मध्यप्रदेश के चित्रकूट में खोजा गया था दुनिया का सबसे पुराना शैवाल जीवाश्म फॉसिल। अगला है कि मध्यप्रदेश में राज्य आनंद संस्थान, राज्य आनंद संस्थान के सामान्य निकाय के अध्यक्ष कौन हैं या फिर कौन होते हैं? तो पर्टिकुलर किसी को नियुक्त नहीं किया जाता है, जो भी राज्य के मुख्यमंत्री रहते हैं वही यहाँ पर आनंद संस्थान के निकाय के अध्यक्ष रहते हैं। यानी कि अभी मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान जी, मामा जी है अपने। अगला है कि निम्नलिखित में से किस संस्थान ने मध्यप्रदेश में भारत के प्रथम एकीकृत नियंत्रण और कमांड केंद्र की स्थापना की है? यानी कि स्मार्ट सिटी जो डेवलपमेंट अथॉरिटी है उसके तहत ये जो बड़ी-बड़ी सिटीज़ हैं जिनमें स्मार्ट, जिनको स्मार्ट सिटी बनाया जाता है उनमें ये चल रहा है। तो Bhopal smart city development corporation limited द्वारा ये प्रथम एकीकृत नियंत्रण और कमान केंद्र यानी कंट्रोल रूम कुल मिला के जहाँ पर सुचारू रूप से यातायात सुचारू रूप से हो सके, कैमरा से यहाँ पर हर चीज़ें देखी जा सके, ये सारी चीज़ें इसके द्वारा होती हैं। सीसीटीवी कंट्रोल रूम भी इसी में रहेगा। अगला है कि बाण सागर बांध परियोजना में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संयुक्त उपक्रम में नहीं है? बाण सागर परियोजना में तो यहाँ पर जो छत्तीसगढ़ जो राज्य है ये इस परियोजना के अंतर्गत नहीं है। बाकी मध्यप्रदेश, बिहार और उत्तर प्रदेश ये तीनों इस परियोजना में हैं। मध्यप्रदेश में तो ये बांध बना हुआ है। अगर नदी की बात करें तो किस नदी पर, तो ये सोन नदी, आपकी सोन नदी पर ये बांध बना हुआ है। कहाँ पर बना है ये? ये शहडोल ज़िले में है, शहडोल ज़िले में ये बांध बना हुआ है। इससे रिलेटेड अगर फैक्ट की बात करें कुछ और, तो इसकी जो नींव है वो कब रखी गई थी? इसकी नींव रखी गई थी चौदह मई, चौदह मई उन्नीस सौ अठहत्तर में। कब रखी गई थी? चौदह मई उन्नीस सौ अठहत्तर में। अगर फैक्ट पूछ लिया जाए तो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि चौदह मई उन्नीस सौ अठहत्तर को इसकी नींव रखी गई थी। किसके द्वारा? जो स्वर्गीय प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई जी थे उनके द्वारा इसकी नींव रखी गई थी। और इसका जो <clears throat> उद्घाटन है मतलब कि जब बनकर तैयार हो गया तो इसका उद्घाटन किसने किया था? वो भी हमारे स्वर्गीय प्रधानमंत्री महोदय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने 25 सितंबर 2006 को इसका उद्घाटन किया था, 25 सितंबर 2006 को। तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट फैक्ट हो जाता है। अगला है कि कड़कनाथ मांस जिसे जी I tag भी मिला है, मध्यप्रदेश के किस जिले की विशेषता है भैया? कड़कनाथ मुर्गा जो है वो उसका, वो किस जिले की विशेषता है? वो झाबुआ जिले की है। जी I tag की बात करें तो जियोग्राफिकल इंडिकेशन रहता है, यानी कि किसी भी जगह का एक महत्वपूर्ण कुछ भी रहता है, यानी कि खाने की वस्तु हो गई, पहनने की वस्तु हो गई, कुछ भी हो गया, मतलब फूड हो गया, जो भी ए टू जेड चीज़ें, तो वो वहाँ पे अगर बहुत सालों से चली आ रही है, वो परंपरा है, या फिर वहाँ पर जैसे कोई सी फसल उगाई जाती है वो भी कई वर्षों से, पचास सौ सालों से आ रही है, तो उसको जी I tag मिल जाता है। तो यहाँ पर जियोग्राफिकल इंडिकेशन मिल जाता है, इसका एक्ट है जियोग्राफिकल इंडिकेशन, उसके तहत मिलता है। अब जियोग्राफिकल इंडिकेशन में बात करें कि पहला जी I tag किसे मिला था, तो ये दार्जिलिंग चाय जो है, दार्जिलिंग चाय को 2004-5 में सबसे पहले जी I tag दिया गया था। अगला है कि मध्यप्रदेश के उस ध्रुपद कलाकार का नाम बताएँ जिसे 2012 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था। तो यह है गुंदेचा बंधुओं को 2012 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया था। ये ध्रुपद कलाकार हैं। अब बात एक क्वेश्चन आ जाता है यहाँ पर कि ध्रुपद समारोह जो है वो कहाँ पर आयोजित किया जाता है, ये आप मुझे आंसर कमेंट करके बताएंगे, मैंने क्वेश्चन आपको बताया है। अगला है कि होशंगाबाद में उस कंपनी का नाम बताइए जो बैंक नोट सुरक्षा पत्र बनाती है। तो बैंक नोट और सुरक्षा पत्र कौन सी कंपनी बनाती है? सिक्योरिटी पेपर मिल बनाती है। सिक्योरिटी पेपर मिल का कारखाना कहाँ पर है? तो होशंगाबाद में। देवास में क्या है? देवास में नोट प्रेस है, करेंसी नोट प्रेस है देवास में। अगला है कि मध्यप्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज मलाजखंड खान से संबंधित है? मलाजखंड खान से कौन सा खनिज संबंधित है? ये तांबा जो है वो मलाजखंड खान से निकाला जाता है। मलाजखंड खान कहाँ पर है? ये बालाघाट में है, बालाघाट में है तांबे की सबसे बड़ी खान। एक सौ <clears throat> अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन मध्यप्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री थे? मध्यप्रदेश के तीसरे मुख्यमंत्री कौन थे? तो ये थे श्री कैलाशनाथ काटजू। कैलाशनाथ काटजू जो थे वो तीसरे थे। पहले कौन से?
पंडित रविशंकर शुक्ल थे पहले। अगला है जैन साधु तरुण सागर जी महाराज का जन्म मध्यप्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो ये दमोह जिले में हुआ था। इनके अगर प्रवचन सुने होंगे तो वो बहुत तेज, मतलब बहुत तेज वाणी में इनके प्रवचन होते थे। वो काफ़ी बहुत ही शानदार चीज़ें बताते थे। इनका स्वर्गवास हो गया पिछले शायद दो साल हो चुके हैं। तो इनका जन्म जो है वो दमोह जिले में हुआ था, तरुण सागर जी महाराज का। जैन मुनि थे ये। अगला है कि भारत में निजीकरण किया गया पहला रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो ये हबीबगंज रेलवे स्टेशन है, ये पहला निजीकरण किया गया रेलवे स्टेशन है। अगला है मध्यप्रदेश के किस जिले में नौरादेही अभ्यारण्य स्थित है? नौरादेही अभ्यारण्य आपके सागर जिले में स्थित है। ग्वालियर में भी है एक अभ्यारण्य को, उसका नाम क्या है? उसका नाम घाटे गांव है, घाटे गांव अभ्यारण्य है। अगला है कि रानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा संरक्षित रेशम और सूती धागे के साथ बने हुए कपड़े का नाम बताइए। तो ये है महेश्वरी साड़ी जो है, ये रानी अहिल्याबाई होलकर द्वारा संरक्षित रेशम और सूती धागे से बने हुए हुआ कपड़ा है महेश्वरी साड़ी, जो कि बहुत प्रसिद्ध है महेश्वरी साड़ी। अगला है निम्नलिखित में से कौन मध्यप्रदेश का राजकीय पक्षी है? राजकीय पक्षी तो ये दूधराज या फिर इसको शाह बुलबुल भी बोला जाता है, और इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है? पैराडाइज फ्लाई कैचर, एशियाई पैराडाइज फ्लाई कैचर। अगला है कि मध्यप्रदेश के रीलो जनजाति गीत किस जनजाति द्वारा गाए जाते हैं? रीलो जनजाति गीत किसके द्वारा गाए जाते हैं? ये मारिया जनजाति जो है इसके द्वारा रीलो जनजाति गीत गाए जाते हैं। मध्यप्रदेश में विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन कहाँ पर है? विंध्याचल थर्मल पावर स्टेशन है ना, तो ये कहाँ पर है? ये सिंगरौली में है। ये यहाँ ये सबसे बड़ा थर्मल पावर स्टेशन यहीं से पूरे मध्यप्रदेश में बिजली डिस्ट्रीब्यूट की जाती है। सिंगरौली को एक और कहा जाता है, यहाँ पर कोयला बहुत मात्रा में पाया जाता है, कोयला बहुतायत मात्रा में पाया जाता है। किस नदी को मध्यप्रदेश की जीवन रेखा कहा जाता है? तो आप सभी को पता होगा नर्मदा नदी को कहा जाता है। नर्मदा नदी के फैक्ट की अगर बात कर लें तो इसकी लंबाई की अगर बात करें तो कितनी है? तेरह बारह किलोमीटर है। तेरह बारह किलोमीटर में ये मध्यप्रदेश में दस सतहत्तर किलोमीटर मध्यप्रदेश में बहती है। इसका उद्गम अमरकंटक से हुआ है और ये मध्यप्रदेश के बीचों बीच से बहती हुई गुजरात में और महाराष्ट्र में बहती हुई ये खंबात की खाड़ी में मिल जाती है मध्यप्रदेश की जीवन रेखा कहलाती है ये। मध्यप्रदेश में देवरी घड़ियाल रीयरिंग सेंटर कहाँ स्थित है? देवरी घड़ियाल रीयरिंग सेंटर ये राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य में है। यहाँ पर घड़ियाल बहुतायत मात्रा में पाए जाते हैं। मध्यप्रदेश में विदिशा का नाम किस प्रसिद्ध सम्राट की पत्नी के नाम पर रखा गया था? तो ये महान सम्राट अशोक जो थे, इनकी पत्नी के नाम पर विदिशा का नाम रखा गया था। विदिशा में हेलियोडोरस स्तंभ किस भगवान को समर्पित है? विदिशा में सांची जो स्तूप है उससे पाँच मील, चार पाँच मील दूरी पर हेलियोडोरस स्तंभ है। ये किस भगवान को? ये भगवान विष्णु को समर्पित है। किनको? भगवान विष्णु को समर्पित है। और अगर इस स्तंभ के बारे में फैक्ट आए कि इस स्तंभ पर किस भाषा में जो <clears throat> संदेश लिखा हुआ है वो किस भाषा में है, तो वो पाली भाषा में लिखा हुआ। किस भाषा में? पाली भाषा में, है ना। तो ये पूछ लिया जाता है कि हेलियोडोरस स्तंभ पर किस भाषा में संदेश लिखे हुए हैं, तो ये पाली भाषा में। और लिपि, लिपि की अगर बात करें तो वो ब्राह्मी लिपि में लिखे हुए हैं, ब्राह्मी लिपि है। 2016 में मध्यप्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा विभाग बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना? 2016 में एक विभाग बना जो कि आनंद विभाग बनाया गया था 2016 में, है ना। ये भारत का किसी भी राज्य द्वारा स्थापित तो पहला ऐसा विभाग है जो कि मध्यप्रदेश में स्थापित किया गया है। शौर्य स्मारक निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? तो शौर्य स्मारक मध्यप्रदेश के भोपाल जिले में स्थित है शौर्य स्मारक। भोपाल में किस मस्जिद को मस्जिद के ताज के रूप में जाना जाता है? और यहाँ भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है भैया, सबसे बड़ी मस्जिद है भारत की, और मस्जिद का ताज भी कहलाता है, ताज उल मस्जिद है ये, ताजुल मस्जिद है, ये भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है। अगला, उन उस्ताद का नाम बताइए जिनके सम्मान में मेहर यानी कि सतना में प्रतिवर्ष एक संगीत समारोह किया जाता है। तो ये उस्ताद अलाउद्दीन खान साहब हैं, इनकी सम्मान में प्रतिवर्ष संगीत समारोह का आयोजन किया जाता है। कहाँ पर? मेहर में। मेहर में माता जी का भव्य मंदिर है मेहर में। अगला है कि जीआई टैग निम्नलिखित में से कौन सा मध्यप्रदेश का जीआई टैग उत्पाद नहीं है? मध्यप्रदेश का जीआई टैग उत्पाद नहीं है भैया। रतलामी से एक जीआई टैग है, झाबुआ का कड़कनाथ काला मेटिन ये है, मोलेला क्ले वर्क है, लोगो है ये। लेकिन जो दतिया और टीकमगढ़ के बेल मेटल वेयर है इनको जीआई टैग नहीं मिला हुआ, ये गलत है। अगला है कि मध्यप्रदेश में के वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान सिंह से पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन हैं, दिग्विजय सिंह, बाबूलाल गौर, उमा भारती और कमलनाथ जी। तो इनमें से आपको मुझे कमेंट करके बताना है कि कौन थे शिवराज सिंह चौहान जी से पहले, यानी कि अभी के पहले सभी को पता होगा, मतलब ऐसा कोई होगा ही नहीं जिसको नहीं पता होगा।
कमेंट करके बताना। मध्यप्रदेश के किस जिले में डीजल लोकोमोटिव विनिर्माण सुविधा स्थापित है? तो ये मध्यप्रदेश के सीहोर जिले में है, ये सीहोर जिले में स्थित है, ये बुदनी में है, वो भी मैं आपको बता दूं। मध्यप्रदेश में संजय गांधी ताप विद्युत संयंत्र कहाँ स्थित है? मध्यप्रदेश में संजय गांधी ताप विद्युत संयंत्र ये नरसिंहपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है कि मध्यप्रदेश में निम्नलिखित में से किस कृषि फसल का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो सोयाबीन का उत्पादक है, जो कि इस साल हुए ही नहीं है, बीज के भी लाले पड़ जाएंगे किसी भैया, है ना। एक एकड़ में से पचास किलो भी नहीं निकल रहा भाई, कोई खर्चा ही नहीं निकल पा रहा। चलिए, मध्यप्रदेश के उन राज्यपाल का नाम बताइए जो उन्नीस सौ इक्यानवे के मध्यप्रदेश शासन में केंद्रीय कृषि मंत्री थे। मतलब मध्यप्रदेश के राज्यपाल भी रहे हैं और उन्नीस सौ इक्यानवे में कांग्रेस शासन में केंद्रीय कृषि मंत्री रहे हैं। तो ये बलराम जाखड़ जी हैं, ये मध्यप्रदेश के राज्यपाल रहे हैं और केंद्रीय कृषि मंत्री भी रहे हैं। मध्यप्रदेश के राजगढ़ जिले में जून दो हज़ार अठारह को प्रधानमंत्री द्वारा आरंभ की गई सिंचाई परियोजना का नाम बताइए। तो ये दो हज़ार अठारह में आरंभ की गई थी, तब मैं वहीं पर मौजूद था, मैं भी गया था भैया माननीय प्रधानमंत्री जी को देखने। तो ये मोहनपुरा वृहद सिंचाई परियोजना का उद्घाटन किया था इन्होंने। तीन हेलीकॉप्टर आए थे भाई साहब वहाँ पे। मध्यप्रदेश के कौन से मुख्यमंत्री सी राजगोपालाचारी के बाद भारत के तीसरे गृह मंत्री बने? मतलब ऐसे कौन से मुख्यमंत्री थे जो भारत के तीसरे गृह मंत्री बने? तो ये कैलाशनाथ काटजू थे, जो कि भारत के तीसरे गृह मंत्री बने और मध्यप्रदेश के तीसरे ही मुख्यमंत्री भी थे। ये मध्यप्रदेश के किस जिले में गन गैरेज फैक्ट्री स्थित है? ये जबलपुर में है, खमरिया में गन गैरेज फैक्ट्री। अगला क्वेश्चन है कि मध्यप्रदेश की कौन सी जनजाति नंदना प्रिंट के कपड़े पहनती है? नंदना प्रिंट जैसे महेश्वरी साड़ी है, इसी टाइप से नंदना प्रिंट भी फेमस है। तो ये भील जनजाति जो है ये नंदना प्रिंट के कपड़े पहनती हैं। जो जनजाति है इनके कपड़े कुछ अलग टाइप के रहते हैं, बहुत ज़्यादा प्रिंट रहता है, वो छोटे छोटे से सितारे रहते हैं, चमकदार साड़ियाँ रहती हैं और कुछ इनका अलग ही पहनावा रहता है। तो इनका भी ये जो है ये मतलब जनजाति वस्त्र है इनका, और ये मतलब इनका पहनावा कुछ अलग ही है, इनको अलग ही डेडी मतलब अलग तरीके से इनको देखा जा सकता है कि ये जनजाति है या फिर ये कौन है। और ये अपनी संस्कृति में हमेशा संस्कृति को बहुत अच्छे से मानते हैं, उसका सम्मान भी करते हैं और हमें भी करना चाहिए, सभी को करना चाहिए। मध्यप्रदेश की राजकीय मछली जो महाशीर है, खालिस्तान जीन से संबंधित, उसका जीन कौन सा है? तो वो टोर, टोरा, टोरा, टोर है ना, टोरा से टोर, टोर। मध्यप्रदेश के निम्नलिखित में से कौन किस क्षेत्र में बॉक्साइट पाया जाता है? बॉक्साइट किस क्षेत्र में पाया जाता है? ये कटनी जो क्षेत्र है उसमें बॉक्साइट पाया जाता है। कौन सी नदी का उद्गम अमरकंटक पहाड़ से नहीं हुआ है? तो ये जो बेतवा नदी है, इस नदी का उद्गम मध्यप्रदेश, सॉरी अमरकंटक पहाड़ से नहीं हुआ। बाकी सोन, जोहिला और नर्मदा का उद्गम यहीं से हुआ। तो बेतवा नदी का कहाँ से हुआ है? तो बेतवा नदी का उद्गम आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, क्या आप कमेंट करके बताएंगे, इतना आपको याद होना चाहिए, है ना। अरे चलो मैं ही बता देता हूँ यार, ये रायसेन से हुआ भैया, इसका उद्गम कहाँ से? रायसेन से, ठीक है ना। और <clears throat> अगला क्वेश्चन है कि होशंग शाह का मकबरा खालिस्तान में स्थित है। होशंग शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो ये मांडू में स्थित है। मांडू पर्यटन क्षेत्र है यहाँ पर, और भी जैसे रानी रूपमती का महल, इंडोला महल, ये भी स्थित है। अगला क्वेश्चन है आर्मी वॉर कॉलेज कहाँ स्थित है? तो महू में स्थित है आर्मी वार कॉलेज। और अगर मैं आपको बताऊं कि महू का फुल फॉर्म क्या है तो आप कहेंगे कि महू का भी फुल फॉर्म है क्या? तो बिल्कुल है, मिलिट्री हेडक्वार्टर ऑफ वार। क्या है? एम का मिलिट्री, एच का हेडक्वार्टर, ओ का ऑफ और डब्ल्यू का war, military headquarter of war. तो ये इस महू का फुल फॉर्म है। अगला है कि बेगा जनजाति मुख्य रूप से कहाँ मिलते हैं? बेगा जो जनजाति मुख्य रूप से मंडला और बालाघाट में मिलते हैं। धुआंधार जलप्रपात जबलपुर में खालिस्तान नदी पर देखा जाता है, तो ये नर्मदा नदी पर देखा जाता है भेड़ाघाट में। अगला निम्नलिखित में से कौन सा जिला जबलपुर संभाग का नहीं है? बिल्कुल नहीं है। कटनी, सिवनी, मंडला, हरदा, इन चारों में से एक है जो कि जबलपुर संभाग का नहीं है। तो इतना तो आपको मोस्ट नॉर्मल सा पता होगा, नहीं तो संभाग वाला आप चैप्टर देख लेना, है ना, तो आपको बहुत अच्छे से पता चल जाएगा, बहुत अच्छे से उसमें समझाया सारी चीज़ें। तो आप मुझे कमेंट करके बताना कौन सा जिला जबलपुर संभाग का नहीं है। खजुराहो में सूर्यदेव का एकमात्र बचा हुआ मंदिर कौन सा है? तो वो चंद्रगुप्त जो मंदिर है ये सूर्यदेव का एकमात्र बचा हुआ मंदिर है। अगला है पंडित कुमार गंधर्व समारोह आयोजित किया जाता है। पंडित कुमार गंधर्व समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? आपके देवास जिले में आयोजित किया जाता है। चलिए तो यहाँ पर आपके 50 क्वेश्चन इस सेट के कंप्लीट हो जाते हैं। बाकी आप हमारा टेला, टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आपको वीडियोस की लिंक प्रोवाइड करवाते हैं, जो पीडीएफ है वो आप प्रोवाइड करवाते हैं।
ये सारी चीज़ें वहाँ पर आपको मिल जाती है। बाकी फेसबुक पेज हमारा कॉप्स एकेडमी, आप फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको सारे वीडियोस मिल जाते हैं, कुछ क्वेश्चन मिल जाते हैं जिनको मैं आप वहाँ पर डालता हूँ इमेज के रूप में, ताकि आपको जैसे करंट अफेयर्स से अपडेट रहें या फिर मैथ्स वगैरह के क्वेश्चन भी वहाँ पर डालता हूँ, वीडियोस भी वहाँ पर आपको मिल जाते हैं, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो आप हमारा फेसबुक पेज भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें। मिलेंगे अपन अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।